नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में Tourism को बढ़ाने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक नई पॉलिसी का निर्माण किया जा रहा है। फिलहाल पॉलिसी के निर्माण से पहले एक ड्राफ्ट तैयार किया जाता है, वो ड्राफ्ट तैयार किया गया है और देखने वाले हैं कि भारत सरकार पर्यटन को बढ़ाने के लिए क्या-क्या उपाय लेके आ रही है और कितना हमारे देश में पर्यटन यानी Tourism से रुपया जनरेट होता है, इससे कितनी नौकरियां जनरेट होती हैं और आने वाले टाइम में भारत सरकार ने क्या विजन ले रखा है कि इतनी नौकरियां जो है वो Tourism के सेक्टर में हमें लेके ही आनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम को ओपन कर लीजिए, वहां पर Self Study टाइप कर लीजिए और इस तरीके का आइकन आप लोगों को नजर आएगा, वहां पर आप सीधे ऐसे ही कनेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हाल ही में सरकार ने क्या किया है, गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो ग्रीन Tourism है या फिर digital tourism है, इसको बढ़ाने के लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया है और उस ड्राफ्ट को भेज दिया गया है जो भी इंडस्ट्रीज हैं जो इस Tourism के सेक्टर में लगी हुई हैं और स्टेट गवर्नमेंट हैं या फिर जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं जो Tourism से रिलेटेड हैं, उनको ये ड्राफ्ट भेज दिया गया है और उनसे कहा गया है कि आप अपने feedback दीजिए, कोई सुझाव है तो आप अपने सुझाव भेजिए ताकि हम एक नई पॉलिसी लेकर आएं, ताकि भारत के अंदर ग्रीन digital tourism को बढ़ावा मिल सके। क्लियर। और इससे पहले भी भारत ने काफी बार ये काम किया हुआ है, जैसे तीन, तीन ड्राफ्ट निकाले थे भारत सरकार ने, जिसमें वो ग्रामीण पर्यटन को यानी कि जो रूरल Tourism है उसको बढ़ाने के लिए एम आई सी ई यानी एम आई सी का मतलब होता है मीटिंग इंसेंटिव कॉन्फ्रेंस एग्जीबिशन, यानी एक तरीके से इसको मीटिंग, मीटिंग इवेंट कहा जाता है, इसको मीटिंग इवेंट कहा जाता है। ये ज्यादातर बाहर के देशों में बहुत पॉपुलर है। भारत कहीं ना कहीं इसमें अपने आप को एक बार लेके आना चाहता है और ताकि भारत में Tourism को बढ़ावा मिल सके। साथ साथ चिकित्सा और कल्याण के पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रोड मैप तैयार किए गए थे। तीन ड्राफ्ट यहाँ पर तैयार किए गए थे भारत की मिनिस्ट्री ऑफ Tourism के द्वारा। क्लियर। अब देखेंगे कि क्या इतना ज्यादा Tourism जरूरी है भारत के लिए, कितना पैसा जनरेट हो रहा है, सारी चीजें हम इसमें देखने वाले हैं। देखिए, अब इस एक बार इस ड्राफ्ट की बात कर लेते हैं। ड्राफ्ट बोले तो इस मसौदे की बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या बातें बोली गई हैं। पहले तो ये बात बोली गई है कि आप ना ये जो Tourism का जो सेक्टर है इसे उद्योग का दर्जा दे दीजिए, आप इसको इंडस्ट्री का दर्जा दे दीजिए। एक तो यह बात बोली गई कि भैया इस ड्राफ्ट के तहत क्या है, पर्यटन क्षेत्र को इसमें निवेश बढ़ाना है, आपको इसमें इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है, तो यहाँ पर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया करना होगा, और साथ ही साथ इसको जो इस सेक्टर को जो है आपको एक इंडस्ट्रीज का इंडस्ट्री का स्टेटस देना होगा। और यहाँ पर 10 सालों में, आने वाले 10 सालों में पाँच की के ऊपर, मतलब कि, कि पाँच एरिया हैं जिनके ऊपर फोकस किया जाएगा। एक तो है जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल है ग्रीन Tourism, सेकंड है डिजिटल Tourism, और थर्ड है डेस्टिनेशन मैनेजमेंट, और फोर्थ है स्किलिंग द हॉस्पिटलिटी सेक्टर। मतलब कि हॉस्पिटलिटी का मतलब होता है कि आवा, मतलब कि आपके, आपके घर में कोई आता है या फिर आपने देखे होंगे आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो तो आपके साथ कैसा व्यवहार किया जाता है, बड़े ही विनम्र होते हैं, इतने अच्छे से वो बात करते हैं, तो उसे हॉस्पिटलिटी कहते हैं। तो उस स्किल को बढ़ाना, साथ ही साथ एमएसएमई यानी कि जो ये micro small and medium enterprises हैं जो Tourism के सेक्टर में लगी हुई हैं, इनको बढ़ाना। तो टोटल पांच, टोटल पांच सेक्टर के ऊपर या फिर कि पांच प्रमुख महत्वपूर्ण चीजें जिनके ऊपर ध्यान दिया जाएगा आने वाले दस सालों के अंदर, इस ड्राफ्ट में यह बात बोली गई है। साथ ही साथ इसमें relief measure and taxation break की बात की गई है। मतलब कि देखा कि पिछले दो सालों में हमने देखा कि जैसे कोविड महामारी रही है और उस कोविड के कारण भारत के अंदर Tourism सेक्टर बहुत ज़्यादा प्रभावित है। सच कहें कि सबसे ज़्यादा अगर प्रभाव, प्रभाव की बात करें तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक पे प्रभाव पड़ा ही है कोविड नाइन्टीन के कारण, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है Tourism के सेक्टर पर, क्योंकि आपको पता है कि एरोप्लेन बंद कर दी गई थी, बाहर से आना जाना एकदम बंद कर दिया गया था। साथ ही साथ भारत के भी जो लोग हैं वो किसी दूसरी जगह पे जा नहीं पा रहे थे, सब अपने घर में ही थे, जिससे Tourism सेक्टर एकदम से नीचे डाउन आ चुका था। तो कहा गया कि आप इसमें एक तरीके से राहत दे दीजिए, इसमें टैक्सेशन को ब्रेक कर दीजिए, मतलब ब्रेक का मतलब कि उसमें छूट दे दीजिए। साथ ही साथ कुछ फ्रेमवर्क इसके अंदर तैयार किए गए हैं इस ड्राफ्ट पॉलिसी के अंदर, जिसमें कहा गया है कि पेंडेमिक के जो ये आ, एक जो यहाँ पर महामारी आई है, उस महामारी के कारण जितना भी नुकसान हुआ है उसको कहीं ना कहीं सोल्व किया जाएगा, उसमें मदद की जाएगी जो भी Tourism सेक्टर है उसको, और इसके लिए फ्रेमवर्क तैयार किए गए हैं। साथ ही साथ जो भी फॉरेन के जो टूरिस्ट हैं या फिर लोकल टूरिस्ट हैं, उनको उनके एक्सपीरियंस को बढ़िया बनाने के लिए एक मिशन तैयार, एक विजन तैयार किया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा। इस ड्राफ्ट में यह बात बोली गई है। क्लियर। और भारत में अगर मैं पर्यटन की बात करूं या फिर Scenario क्या चल रहा है भारत के अंदर जो Tourism का, उसकी बात कर लेते हैं। देखिए परिचय, यानी अगर मैं आपको भारत के एक Tourism का एक परिचय दूं तो भारत का अगर आप अतीत की बात करें, इसके भूतकाल की बात करें, तो बहुत एक समृद्ध इतिहास रहा है भारत का, जिससे भारत में यात्रियों को आकर्षित किया ही किया है। जैसे आपको पता है कि जो चीनी बौद्ध धर्मनिष्ठ हैं हेनसांग, उसकी यात्रा बहुत ज़्यादा एक उदाहरण के तौर पर ली जाती है। और तीर्थ यात्रा को बढ़ाने के लिए जैसे कि अशोक हो गया, हर्ष जैसे सम्राटों ने तीर्थ यात्रा के लिए विश्राम गृह बनाए थे, जिससे लोगों के अंदर तीर्थ यात्रा वो जा सकें, इसकी एक भावना बढ़े। साथ ही साथ अर्थशास्त्र की बुक के अंदर भी बोला गया है कि जो राज्य हैं वो भी बुनियादी यानी एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें ताकि यहाँ पर एक तरीके से Tourism को बढ़ावा मिल सके। साथ ही साथ स्वतंत्रता के बाद पर्यटन लगातार पांचवी वर्ष योजना, आपको पता ना कि फाइव ईयर प्लान हुआ करता था, उस फाइव ईयर प्लान के अंदर हमेशा जो ये पर्यटन है वो हमेशा शामिल किया गया था। और पर्यटन के विभिन्न रूप जैसे व्यापार पर्यटन हो गया, स्वास्थ्य पर्यटन हो गया या फिर वन्य जीव पर्यटन हो गया, इन सबको भारत की सातवीं पंचवर्षीय योजना के बाद शुरू किया गया था। देखो पर्यटन के पर्यटन तो वैसे भी रहा था भारत के अंदर, लेकिन कुछ और अलग अलग सेक्टर पर्यटन के अंदर ऐड कर दिए गए थे, ठीक है। अब बात करते हैं कि स्टेटस क्या है भारत के अंदर, कितनी कमाई हो रही है, कितनी इससे लोगों को जॉब मिल रही है, तो इसके बारे में बात करें तो देखिए 2019 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पूरे वर्ल्ड की जीडीपी में अगर हम बात करें तो भारत में भारत को भारत को इसमें टेंथ पोजीशन पे रखा गया है, जिससे Tourism में मतलब कि पैसा जनरेट हो रहा है भारत को, उसमें दसवें स्थान पर रखा गया है। 2019 के दौरान जो जीडीपी है उसके अंदर भारत को जितना पैसा मिला वो लगभग तेरह लाख अड़सठ हजार एक सौ करोड़ रुपया जो है वो भारत को मिला है, यानी जो हमारी जीडीपी का लगभग 6.8% था। अब बात करें कि भारत में 2021 के अंदर विश्व विरासत सूची यानी कि world heritage world heritage list जो है जिसके अंदर हमारे यहाँ पर 40 साइट्स को, 40 जगह को मतलब इसमें लिस्ट किया गया है। अब इन 40 साइट को लिस्ट किया गया है, ये अरे कहाँ गायब हो गए, हाँ ये रहा, एक मिनट एक मिनट, ये जो 40 साइट्स को जो इसमें विश्व विरासत सूची के अंदर शामिल किया गया है, ये तीन प्रकार की होती हैं। एक पहली होती है सांस्कृतिक, एक होती है प्राकृतिक, एक होती है मिश्रित। मिश्रित के अंदर प्राकृतिक और सांस्कृतिक दोनों आ जाती हैं। तो 40 है हमारे देश के अंदर, और इन 40 में से 32 सांस्कृतिक है, 7 प्राकृतिक है और एक मिश्रित है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत में कितनी वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर मतलब कि वर्ल्ड वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा शामिल की गई कितनी साइट्स हैं, तो ये ध्यान रखना है अपने को। और इसमें जैसे धोलावीरा हो गया, रामप्पा मंदिर हो गया जो तेलंगाना में नई नई जो है अभी ऐड की गई, पहले 38 हुआ करती थी, लेकिन धोलावीरा और रामप्पा मंदिर जो है अभी नई नई जो है इसके अंदर शामिल की गई हैं। और 2020 में पर्यटन के क्षेत्र में हमारे यहाँ पर जो नौकरी प्रोवाइड की गई थी लगभग 39 मिलियन, यानी कि लगभग लगभग 4 करोड़ के आसपास नौकरियां दी, दी गई थी इस सेक्टर के अंदर। जो हमारे देश के अंदर जितना भी रोजगार दिया जाता है उसका 8% थी, यानी अगर 100 लोग हमारे देश में काम कर रहे हैं उस 100 लोगों में से 8 लोग जो हैं वो इस Tourism से कमा रहे थे। अब यहाँ पर देखिए 2029 तक ये कहा गया है कि ये जो आंकड़ा है 53 मिलियन यानी 5 करोड़ 30 लाख लोगों को नौकरी प्रोवाइड करवाना है इस Tourism के सेक्टर में। तो बहुत एक आप देखेंगे पैसे के पर्सपेक्टिव से कि भी कितना हमने मनी यहाँ से जनरेट कर रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पर लोगों को कितनी नौकरियां मिल रही हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब काफ़ी सारे सवाल ये खड़े होते हैं कि क्या Tourism जरूरी होता है क्या, तो इसका जवाब भी आपको इसी वीडियो में मिलेगा। तो एक बार समझ लीजिए इसका महत्व क्या है। देखिए एक तो इससे सर्विस सेक्टर सर्विस सेक्टर को बहुत इससे एक तरीके से स्पीड मिलती है, पुश मिलता है इसको। कैसे कि भी देखिए जितने भी जो भी घूमने के लिए भारत में आते हैं, चाहे वो लोकल हो चाहे वो फॉरेन हो, तो आप देखिए उससे एयरलाइन को, होटल को या जो भी जो सरफेस ट्रांसपोर्टेशन है, इनमें ग्रोथ होती है। Tourism की सेक्टर में यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिलती है हमें। साथ ही साथ अगर जो बाहर देश से भी जो लोग आ रहे हैं भारत में आएंगे तो अपनी विदेशी मुद्रा को भारत के अंदर खर्च करेंगे, ऑब्वियसली मतलब कि कन्वर्ट कराएंगे, यहाँ पर देंगे तो विदेशी मुद्रा भारत के अंदर आएगी। 2016-19 के अकॉर्डिंग 2016 से 19 में विदेशी मुद्रा आय में सात सात प्रतिशत सात प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। लेकिन 2020 में जैसे आपको पता है कि कोविड 19 के कारण जो है वो यहाँ पर गिरावट महसूस की गई थी। खैर ये तो पूरे वर्ल्ड के अंदर जो है वो Tourism के सेक्टर में बहुत ज़्यादा गिरावट आई थी। राष्ट्रीय विरासत का संरक्षण, अब देखिए भारत के अंदर जो बाहर से जो लोग आ रहे हैं यहाँ पर जितने भी ऐसे ऐसी जगह पे घूमने जाते हैं जो उनको लगता है कि यार इनको तो प्रिजर्व करके यानी इनका तो सुरक्षण संरक्षित करना बहुत ज़रूरी है, तो ये लोगों की तरफ ध्यान जाता है। वो अलग अलग देशों से आ रहे हैं तो उनका कहीं ना कहीं ऐसा कॉन्टैक्ट होता है या फिर उनके जो फोटोज़ वीडियोज़ या फिर अपनी बात लोगों को बताते हैं, तो जिससे क्या है कि एक फोकस आता है कि भारत के अंदर यहाँ पर एक ऐसी साइट है जिसको हेरिटेज के अंदर शामिल किया जाना चाहिए, उसको एनवायरनमेंट के तौर पे यहाँ पर उनको संरक्षित किया जाना चाहिए, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात यह है कि इससे हमारे जो सांस्कृतिक गौरव का एक नवीनीकरण होता है। अब विश्व स्तर पर पर्यटन स्थलों की सराहना होने पर भारत जो भारत के निवासी उनको गर्व की भावना एक ऐसी फील होती है कि यार हमारे ही देश की बात हो रही है यहाँ पर। और एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है। आजकल आप देखेंगे कि यात्रियों को किसी भी समस्या का सामना न करना पड़े तो इसके लिए अलग अलग जगह पर एक इंफ्रास्ट्रक्चर, मल्टीपल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप किए जा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मान्यता मिलती है कि भारतीय पर्यटन को विश्व मानचित्र पर लाने, उनकी प्रशंसा अर्जित करने, मान्यता प्राप्त और सांस्कृतिक आदान प्रदान में बहुत ज़्यादा इससे हेल्प मिल रही है। और एक तरीके से हम इस Tourism को एक सॉफ्ट पावर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमारा पर्यटन बढ़ेगा तो एक सांस्कृतिक ये कि जो कल्चर डिप्लोमेटिक है उसमें बढ़ावा मिलेगा, जिससे हमारा देश दूसरे देशों के साथ दोस्ती का व्यवहार बढ़ेगा यहाँ पर, तो एक बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इससे। क्लियर। और ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, चैलेंजेस नहीं है Tourism के अंदर, इतने तो हमने देख लिए, इससे फायदे ही होने वाले हैं। डेफिनेटली इसमें चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस जैसे कि हमारे यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा कमी है। आपने देखा होगा कि हमारे देश में अभी भी खराब सड़कें हैं, पानी है, सीवर है, होटल है, जो टेलीकम्युनिकेशन है, इसके अंदर अभी भी बहुत ज़्यादा कमी है और इसको बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दूसरी है कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। आप जितने भी पर्यटन देखते हैं, खासकर हम फॉरेन पर्यटन की बात करते हैं, जो टूरिस्ट हैं फॉरेन जो वाले, तो वो जब भी वो भारत के अंदर आते हैं तो सबसे बड़ी उनके सामने प्रॉब्लम आती है कि जो भारत के लोग ही मतलब उनको ठगने की कोशिश करते हैं, उनके साथ एक दुर्व्यवहार करने की कोशिश करते हैं, तो वो कहीं ना कहीं एक हमारे ही देश के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाता है कि यहाँ पर जाना क्या सही रहेगा नहीं रहेगा, तो हम कैसा स्वागत करते हैं उसके ऊपर एक प्रश्न चिन्ह लगाता है। तो ये सब चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए, या लोगों को जो ऐसा कर रही हैं उनको रोकने की हमें कोशिश करनी चाहिए।
क्लियर। और एक तरीके से देखा जाए तो कुशल जनशक्ति की कमी, यानी हमारे देश के अंदर एक स्किल्ड मैन पावर नहीं है सही से गाइड कर सके यहाँ पर लोगों को, तो एक वो भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है कमी। दूसरी बात देखिए, मूलभूत सुविधाओं का जैसे अभाव है, जैसे कि पीने का पानी हो गया, एक सही ढंग से जो शौचालय हो गया, एक प्राथमिक उपचार हो गया, या फिर कोई कैफेटेरिया हो गया, तो इनकी बहुत ज़्यादा कमी देखने को हमें मिलती है। और एक आप देखेंगे ना सीजनेबल, सीजनैलिटी, यानी कि मौसमी, मौसमी एक तरीके से, यानी अक्टूबर से लेकर अगर मार्च के छः महीने के पर्यटन में आप बात करें तो मौसम की व्यवस्था सीमित रहती है। अक्टूबर से ले लीजिए मार्च तक पकड़ लीजिए आप इसको, तो यहाँ पर क्या होता है कि पर्यटन बहुत कम हो जाते हैं। जबकि अगर नवंबर दिसंबर की बात करूं तो यहाँ पर पर्यटन जो है, यानी जो टूरिस्ट है वो इनकी भीड़ बढ़ जाती है। क्लियर। अब यहाँ भारत सरकार ने क्या इससे पहले कुछ किया नहीं है? डेफिनेटली किया हुआ है। जैसे Swadesh Darshan Scheme चलाई हुई है, जिसके अंदर भारत ने, भारत सरकार ने तेरह जो जगह है उनको आइडेंटिफाई किया है, और उन तेरह जगहों को आइडेंटिफाई करने के बाद वहां पर जो राज्य सरकार है, जो भी यूनियन टेरिटरी है, उनको कहा है कि हम आपको फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे, आप यहाँ पर इन चीज़ों को डेवलप करिए, यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करिए। फिर यहाँ पर तीर्थ कायाकल्प आध्यात्मिक विरासत संवर्धन अभियान पर राष्ट्र मिशन, यानी कि यहाँ पर इसको प्रसाद स्कीम से जाना जाता है, जिसमें यहाँ पर आप देखेंगे ना national on pilgrims and rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive, एक प्रसाद स्कीम से नाम से इसको जाना जाता है। दो हज़ार चौदह पाँच, चौदह पंद्रह के अंदर भारत सरकार ने इसको शुरू किया था, जिसके अंदर क्या है कि भारत में जो खाना है उसको बढ़ावा देना, कि भाई यहाँ का जो एक भारत का एक खाना होता है ना कि हर एक जगह का अपना अपना एक बहुत स्पिरिचुअल खाना या फिर स्पिरिचुअल जगह हो गई, तो उसको कैसे बढ़ावा दिया जाए, तो यहाँ पर इसमें फोकस किया गया है। एक तरीके से यहाँ पर प्रतिष्ठित पर्यटन स्थल है उसको बढ़ाने के लिए भारत सरकार के द्वारा पहल की गई थी, जैसे बोध गया, अजंता के एलोरा में बौद्ध स्थलों की पहचान, प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित पर्यटक स्थल हो गए के रूप में विकसित करने के लिए यहाँ पर की गई थी। भारत को सॉफ्ट पावर को बढ़ाने के उद्देश्य से इन चीज़ों की शुरू की गई है। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सॉफ्ट पावर, एक तरीके का आपको ध्यान रखना है। और टूरिस्ट एक ऐसी चीज़ है, Tourism या Traveling आप जो करते हैं तो बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट भी चीज़ें हैं ये, अभी थोड़ी देर में उसके बारे में हम बात करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, एक हुआ था बौद्ध सम्मेलन। बौद्ध सम्मेलन का मतलब है कि भारत में बौद्ध सम्मेलन भारत को बौद्ध गंतव्य और भारत, भारत दुनिया भर के जो प्रमुख बाजारों के रूप में बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रत्येक एक साल के अंतराल अंतराल में ये आयोजित किया जाता है। और एक भारत सरकार ने देखो अपना देश पहल ये भी शुरू की थी, जिसके अंदर क्या गया था कि इस जो मिनिस्ट्री ऑफ Tourism है उसके द्वारा 2020 में इसे शुरू किया गया था, ताकि जो नागरिकों को, भारत की नागरिकों को देश के भीतर व्यापक रूप से यात्रा करने के लिए उनको प्रोत्साहित किया जा सके और यहाँ पर जीडीपी के अंदर उसमें बढ़ावा मिल सके। अब देखिए, इससे एक चीज़ को आपको समझना होगा कि आप कहीं पर भी ट्रैवल, आपके पास पैसा आता है तो आपको ट्रैवल करना होगा। अब मतलब कि ऐसे समझेंगे क्या करना जरूरी है, आपको अपने मानसिक एक तरीके से समझ सकते हैं कि अपने विकास के लिए बहुत सारी चीज़ें जरूरी होती हैं कि आप कहीं पर जाके देखें, आप थोड़ा बहुत पैसा खर्च करें Tourism के ऊपर, डेफिनेटली ये करना चाहिए। आप दूसरों को अपने ही राज्य के अंदर इनवाइट करिए कि आप यहाँ पर आके देखें। तो इन चीज़ों को बढ़ावा देने की बहुत ज़्यादा जरूरत है ताकि लोगों को पता चले यहाँ पर Tourism आए, यहाँ पर क्या है कि लोगों को काम मिले। अब जब ये चीज़ें चलती हैं ना तो एक तरीके से इकोनॉमिक जो है वो ग्रोथ होने लगती है कि पैसा आ रहा है, लोगों के पास भी पैसा आ रहा है, वो खर्च कर रहे हैं, तो एक साइकिल चलने लग जाती है। और हर किसी को मुझे तो लगता है कि ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जितना आप किताबों से नहीं सीखते उतना आप ट्रैवल से सीखते हो, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। क्लियर। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए आगे की राह तो ये है कि देखिए जो भी बुनियादी ढांचे हैं उनके अंदर हमें बहुत जल्दी से जल्दी उनके अंदर विकास करना होगा। एक तो हमें ध्यान रखना होगी जो भी टूरिस्ट हैं उनकी सुरक्षा हमको रखनी होगी, उनको कहीं पर कोई खतरा महसूस ना हो, एक उसके लिए एक गाइड प्रणाली जो है वो शुरू की जाए। और भारत के निवासियों को जो पर्यटक हैं उनके साथ सही ढंग से व्यवहार किया जाना चाहिए। देखो अतिथि देवो भवा, जैसे हमारी एक सोच रही है कि हम अतिथि को भगवान का जो दर्जा देते हैं, हमें वैसा उनको ट्रीट करना चाहिए। आए हैं तो एक तरीके से हमें ये दिखाता है कि कोई व्यक्ति हमारे देश में आ रहा है, हम उसके साथ अगर व्यवहार गलत कर रहे हैं तो डेफिनेटली हमारी इमेज गलत बनेगी और वहां पर वो जाके अपने ही दोस्तों, अपने ही फैमिली या फिर कहीं अच्छी खासी उसकी पहचान होगी तो वो लोगों को यही बताएगा कि यार मेरे साथ इस तरीके से गलत हुआ है तो मैं नहीं जाऊंगा, या फिर दूसरों को वो डीमोटिवेट करेगा भारत में ना आने के लिए। तो कहीं ना कहीं भारत पर एक तरीके से ये प्रश्न खड़ा होता है कि क्या वो सही से स्वागत कर रहा है या नहीं कर रहा। तो हमें यहाँ पर ध्यान देना होगा, खुद हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। हम ये सरकार पर नहीं छोड़ देंगे कि भैया सरकार करके देगी, नहीं, ये हमारी मॉरलिटी, हमारे ये संस्कार बनते हैं कि हम किसी के साथ जो भी बाहर से आए उनके साथ बहुत अच्छे से व्यवहार करें, उनके साथ धोखाधड़ी ना होने दें, अगर वो सामना कर रहे हैं तो उनको हम बचाएं, उनकी हेल्प करें, ये हमें करना चाहिए। ओके, तो एक तरीके से जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया एक ऑफ सीजन रहता है जहां पर अक्टूबर से लेके मार्च अप्रैल तक जैसे सीजन जो चला रहता है छः महीने का, जिसमें क्या होता है कि पर्यटन जो है वो यानी Tourism में बहुत कम हो जाता है। तो उसको बढ़ाने के लिए वहां पर इंसेंटिव दे सकते हैं, कुछ छूट दे सकते हैं, वहां पर अलग अलग स्कीम हम उसके अंदर ला सकते हैं। तो भारत में आप देखेंगे तो एक विशाल आकार, एक प्राकृतिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक, कलात्मक विविधताएं हैं जो भारत को, अब आप देखें ना इतना कुछ है भारत के अंदर, इतनी डाइवर्सिटी है भारत के अंदर जो अवसर प्रदान करता है Tourism को बढ़ाने के लिए, तो इनका बहुत अच्छे से इनका यूज किया जाना चाहिए। तो ये है Tourism का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। देखिए मैं सब फिर से कहूँगा कि ट्रैवल आप लोगों को बहुत कंपलसरी, मतलब आप टाइम निकालिए, करके आइए। सारा दिन पढ़ाई पढ़ाई पर फोकस करने से आपके एक मानसिक या डेवलपमेंट उतना नहीं हो पाता। मैं तो खुद चाहता हूं कि मैं भी जाऊं और जाता भी हूं, तो ये सब चीज़ें आपको करनी भी चाहिए। क्लियर। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो पसंद आई है तो डेफिनेटली इसे लाइक करिएगा ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोगों को पसंद आ गई है, और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को क्योंकि पसंद आई है तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव या फिर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपको पीडीएफ कहां मिलेगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं।
और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को भी शेयर करने का ऑप्शन है तो वो भी आप आजमा सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for.